क्या आपको अपने बेड़ पर लंबे समय तक टिकना है? यह सवाल काफी लोगों के मन में आदा है कि मैं जाना से जादा बेड़ पर कैसे टिकूं? और जाना से जादा अपने स्थिरी पार्टनर को कैसे खुछ रखूं? या खुद को भी खुछ ही कैसे लाँ? ये सवाल लेके लोग आते हैं तो उसका जवाब में और कुछ नई बाते आपके सामने लाके करूँगा वीरिय पतन पतन होने का टाइम जो है वो एवरेज 5.7 मिनिट्स का माना गया मतलब जो स्टेड्स में निकल करा है वह 5.7 मिनित्स एक स्टेडी में अलग Alegr सने से पर यह 5.7 मिनिट्स ये मतलब है कि लिंक आयुनिमे प्रवेश ने के बात गिरने तक का टाइम लिपित आने का टाग ये ताइम मतलब लिंक यूनिमे प्रवेश होने के बात गिरने तक का टाइम जब गिर गाता है तब तो 5.7 मिनिट से एवरेज में और ऐसा देखा जाया तो 7-13 मिनिट लोगों का दिखाई जिया मतलब काफी लोगों का स्टेडी में ऐसे दिखाए गए स्टेडी में कि 7-13 मिनिट है लोगों का है उसको मसाज करने में मज़ा आता है क्या करने में उसको मज़ा आता है कि यूजली एडेनी गिवन टाइम तीस प्रतिशत लोगों को यह प्राब्लेम है शिघर पतन का और वह एक मिनिट से कम समय में उनका पतन हो जाता है और एक मिनिट मतलब लिंग का वजायना में और प्रवेश होने के बाद वह एक मिनिट के ऊपर टिकते नहीं है गिर जाता है तो इसे तीस प्रतिशत लोग है मंगर उसमें से नौ प्रतिशत लोगी डॉक्टर के पास पहुंचते राते भी नहीं है वैसे ही रहते हैं तभी यह संख्या जो है बहुत बढ़ी तादाद में है नाइन प्रसेंट बोले तो बहुत जादा संख्या है जल्दी होना बोले तो एक मिनिट के पहले ही हो जाता है तो उसको बोलते की जल्दी हो गया है दूसरा क्रेटरी है कि दोनों पत्ति-पत्नी या स्त्री पुरुष न चाहते हुए भी यही पतन हो रहा है तो वह भी है बहुती प्राबलेम होके उनका सेक्षल लाइफ दिस्टम हो रहा है और वेवाई जी उन भी डिस्टम हो रहा है तो यह सब वह रा रहा है अभी यह शिक्या पतन पहला सब्ले सिंगластर है आपको वालब येसे sex life चालो के तफसी शिकर बतन है और दूसरा है कि वो acquired है अभी जल्दी गिटना शिरू है और वो कर जल्दी गिर आनों के पहले आख्रम सीमा अच्छा चरम् सिमा पर निखा गय। तो चरमसीमा पर पहुँचने तक ही मुठीह कि अच्छा छोर है उस तक ही आप रूख सकतें उसवाद छन चरं सिमा double पहुंच गें पहुंच जादा excitement आगे बाद में तो आप ही आप निकलना है तो पीछे एरीड के अड़ी में spinal ejaculation center है reflex है वहां से reflex तैर होता है और दूसरा brain में भी होता है कि brain excitement आता है और वहां से फिर reflex आके निकल जाता है अब यह ठीकना है तो फिर आपको उसमें कुछ ना कुछ इलाज करना पड़ेंगा number 1 जो है वह साइको थरभी या counseling कि जिसमें आपकी क्या प्रॉब्लेम से टेंशन है डिप्रेशन है nervousness है performance anxiety है तो वह निकल कर आते हैं तो प्रॉब्लेम ठीक करो क्या होता है कि कभी कभी यह प्रॉब्लेम शुरू होते हैं कि जल्दी जल्दी में कर लिया शादी के पहले जल्दी में करने के आदत लग गई कहीं भी मिल गई प्रॉब्लेम से मिल गया उसमें फटाफट सेक्स कर लिया गिरा दिया तो एक तो वह सकता है या हस्त में तुन करते हैं और बहुत बार हस्त में तुन करते हैं और जल्दी गिरा देते हैं क्योंकि टाइम नहीं है घर में प्राइविसी नहीं मिलती है हस्त में जल्दी गिर भी बहुत काम करती है तो दूसरा जो है वो है कि स्टाट एंड स्टॉप टेक्निक है कि जो टेक्निक का इस्तिमाल आप करते है तो लिंग को excitement का अंदीम चरम सीमा पहुशने के पहली निकाल लेना लिंग को जो सामने का जो है ग्लांस पेर से खेष इसके पीछे गड़ा रहता है एक लीनी चे अर्गक्र ऑफ मस्का ऑद करना को टीला में फिर खेलना फिर ए रेक्षन होने के वाद में संदर ढलना है और फिर कथे खेल खेलते खेलते गेलते ऐसा लगा कि इसके बाद में गिर जाएंगा उसको बलते हैं पॉइंट ऑफ नो रिटर्न और वहां से फिर बाहर निकालना वह आने के पहली ही वह जो गड़ा है उसके नीचे अंगुठा दो उंगलियां ऊपर दमाना धिला करना तो ऐसा आपको जितने समय तक लंबा करना है तब तक आप कर सकते हैं पांच दर्स पंदरा मिनित तक खेल सकते हैं और बाद में जब ऐसा लगा कि अभी गिरा देने का है तो गिरा देने का है तो यह स्टाट आप तीन बार मारो एक इदर से एक उदर से नीचे से लिंक को तीन जगत तीन बार स्प्रे मार लो तो वह सून हो जाएंगा और आप जब योनि में लिंक का प्रवेश करते हैं तो वहां कोई घर्शन होंगा तो मालूम ने पड़ेगा और आप लंबया चल सकते हैं वैसे अच्छे रहते हैं तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं वैसे इसके अलावा ऐसे सारा एस जो है सिरेटनिन इसके साथ करते हैं तो यह दवाइण का इसको अपले सकते हैं और फिर उसके साथ साथ यह पूसके उस्तिमाल करता है और फिर इसके साइड़ाँ के लेते हों दबाईयां तो जो है दवाई ट्रैमाडॉल तो वह काफी समय लोगों ने यूज़ करके देखा हुआ और उसका ट्रैमाडॉल का भी फायदा होता है वह सेरोटॉनिन एरिय टेक जो है उसको इनिविट करता है और ट्रैमाडॉल भी फायदे कि रहे उसके अलावा अल्फा ब्लॉकर जो है अल केरफुली यह दवाई लेनी ज़रूरी है कीगल्स एक्सेसाई लोगों ने ट्राय करके देखी है कीगल्स एक्सेसाई से भी लोगों को फायदा होता है तो यह सब आप करते हैं तो डेफिनेटली आप बेड़ पर लंबे समय तक चल सकते हैं वह आपको अच्छा लगा तो लोगों को शेर करो थैंक यू बेरी मुच्छ